facebook पेज पर Movie Clips upload करके अर्निंग करना चाहते हो तो आपको इस थ्री सेटिंग्स के ऊपर नजर रखना ही चाहिए। अगर आप इस थ्री सेटिंग्स को फॉलो नहीं करोगे तो आपका facebook पेज से अर्निंग बंद हो सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आप इस टॉपिक के बारे में डिटेल से जानना चाहते हो तो इस video को एंड तक देखो, वो भी बिना स्किप किए। और एक बात दोस्तों, video को लाइक कर देना, इस भाई को सपोर्ट करना। तो चलिए दोस्तों, video को शुरू करते हैं। देखो दोस्तों, मैं क्लियरली बताना चाहता हूँ, अगर आप facebook पेज पर Movie Clips upload करना चाहते हो, वहाँ से अर्निंग करना चाहते हो, तो आपको अपना जो गलतियाँ है उसको सुधारना है। और वो सुधारने के लिए किसी का भी video देख लो, आप समझ नहीं पाओगे, आपको खुद से एक्सपेरिमेंट करना होगा। हर एक video के अंदर कुछ कुछ गलतियाँ हो सकते हैं और कुछ कुछ क्रिएटर तो सही बताते भी नहीं है, लेकिन दोस्तों उस video को इग्नोर करके जो असली वाला video है उसको ही फॉलो करो, क्योंकि बहुत सारा क्रिएटर है, जैसे मैं और भी बहुत सारा क्रिएटर है जो लोग एक्सपेरिमेंट करके video बनाते हैं और वो जो खुद के लिए बेनिफिट होते हैं और दूसरे के लिए भी, अपने व्यूअर्स के लिए भी बेनिफिट दिलवाना चाहता है। तो दोस्तों मैं आपको कहना चाहता हूँ, जो भी video upload कर रहे हो उससे पहले आपका जो एडिटिंग है उसके ऊपर फोकस रखो, क्योंकि facebook या youtube जहां भी आप काम कर रहे हो एडिटिंग के ऊपर आपको ज़्यादा फोकस रखना ही होगा। एडिटिंग आपको ज़्यादा बेहतर नहीं करना होगा, बहुत बढ़िया बहुत अट्रैक्टिव video आपको बनाने का कोई ज़रूरत नहीं है। लेकिन जो कुछ पॉइंट्स है, जैसे आपको साउंड को कुछ थोड़ा बहुत चेंज करना, साउंड मॉड्यूलेशन, कुछ आपको पिक्चर को इधर उधर चेंज करना होगा, कुछ कटिंग करके सामने लगाना पीछे लगाना, जो अपना खुद से एक्सपेरिमेंट है, अपने अंदर जो खुद क्रिएटिविटी है उसको आपको जगाना होगा। तो तब आपको facebook पेज पर Movie Clips कोई भी upload कर लो, आपका facebook पेज में कोई भी बैन नहीं आएगा। क्योंकि facebook खुद ही कहते हैं, बहुत सारे video में मैं ये बात बार बार कह चुका हूँ, जो भी video आप facebook पर upload कर रहे हो, facebook खुद कह रहे हैं, उसके अंदर आप नोट कर लीजिए, उसके अंदर आपका खुद का क्रिएटिविटी होना चाहिए। अगर क्रिएटिविटी नहीं रहेगा तो आपके facebook पेज का जो video है उसको रिमूव किया जाएगा, facebook खुद ही रिमूव कर देगा। तो दोस्तों इतना तक आपको समझ में आ गया, आपको जो भी video upload करना है उसके अंदर आपका खुद का क्रिएटिविटी रखना चाहिए। तो जो भी video आप upload करने जा रहे हो उससे पहले एक बार रिव्यू करके देख लो, वो facebook का जो क्राइटेरिया उसके साथ मैच हो रहा या नहीं। और भी एक इंपॉर्टेंट बात कहना चाहता हूँ, दो दिन पहले मेरा दोस्त facebook पेज पर video को upload किया था, तो upload करने के बाद पता चला उस video का अर्निंग जीरो है। पहले तो दे रहा था 0.01 डॉलर, लेकिन बाद में उस video का अर्निंग जीरो हुआ और youtube पर उस video का अर्निंग दे चुका है। youtube उस video को बूस्ट भी किया था, उसका व्यूज भी थोड़ा बहुत ज्यादा है, लेकिन facebook पर व्यूज, लाइक्स, comment सब कुछ है, लेकिन अर्निंग जीरो है। और इसके अंदर जो गलती किया था वो है video रेजोल्यूशन, ज्यादातर सिक्सटीन टू नाइन रेशियो में upload करते थे। facebook का एक जो छुपा हुआ टर्म्स एंड कंडीशंस है। फेसबुक कहते हैं, फेसबुक खुद भी पागल है, फेसबुक खुद भी नहीं जानता है उसको किस टाइप का video upload करना चाहिए। फेसबुक कहते हैं आप sixteen is to nine, one is to one कहीं भी रेशियो में video upload कर लो, कहीं भी रेशियो का video बना लो। आपको हर तरह का जो video रेजोल्यूशन है उसको बना बना कर आपको चेक करना है किस पर ज़्यादा एड्स चलने वाला है। और दोस्तों आपको एक्सपेरिमेंट करने का ज़रूरत नहीं है, मैं कह रहा हूँ आपको जो भी रेजोल्यूशन का video बनाना है आपको प्रेफर करना चाहिए one is to one ratio का, क्योंकि ज़्यादातर जो फेसबुक वाला एड्स फेसबुक पेज पर चलते हैं उसका रेजोल्यूशन होता है वन इज टू वन और ज़्यादातर एड वाले one is to one ratio में ही एड चलाते हैं। और sixteen is to nine ratio में उसका अर्निंग थोड़ा बहुत कम होते हैं। ये बहुत सारा लोगों को पता नहीं है। कुछ कुछ लोग क्या करते हैं, जो यूट्यूब के लिए video बनाते हैं उसी को फेसबुक पर ही अपलोड कर देते हैं। सेम टाइम में जैसे रूल्स है सेम टाइम में दोनों जगह पर अपलोड कर देते हैं। यूट्यूब पे अर्निंग ज़्यादा होते हैं और फेसबुक पर अर्निंग कम होते हैं। लोग इसके ऊपर कोई रिसर्च भी नहीं किया, फेसबुक से अर्निंग आ रहा है, यूट्यूब से भी अर्निंग आ रहा है, तो छोड़ दो, हम लोग video upload करते रहे। लेकिन दोस्तों अर्निंग करना है तो ज़्यादा करना है, मेहनत आपका है, आपका आइडिया है, तो अर्निंग ज़्यादा होना चाहिए। थोड़ा बहुत क्यों लेंगे, आप मेहनत कर रहे हैं, अर्निंग ज़्यादा होना चाहिए। तो आपको video रेजोल्यूशन रखना है वन इज टू वन, चाहे Movie Clips upload कर लो या खुद का ही video upload कर लो, आपको ये सेटिंग्स, ये एक नंबर सेटिंग्स है, इसको आपको ऑन करना ही चाहिए। ये खुद से ऑन करोगे, यानी कि एडिटिंग के वक्त आपको one is to one ratio में ही video बनाना चाहिए, उसको one is to one ratio में ही एक्सपोर्ट करना चाहिए। और इसके ऊपर और नीचे उस video के बारे में कुछ लिख देना है, क्योंकि फेसबुक में सर्च ज़्यादा नहीं होता है तो लोग टाइटल और डिस्क्रिप्शन के ऊपर ज़्यादा ध्यान नहीं देते। जिस लैंग्वेज में video है, चाहे इंग्लिश हो या हिंदी हो, अपने पेज के बारे में या आपका video के बारे में कुछ ऊपर और नीचे लिख देना चाहिए। फेसबुक क्रिएटर स्टूडियो जो है उसके अंदर आप उससे video upload नहीं कर पाओगे। फेसबुक बहुत कुछ चेंज कर रहे हैं, तो आपको उसके ऊपर ध्यान रखते हुए, आपको नज़र रखते हुए आपको ये काम करना होगा। जो भी आप video upload करने जा रहे हो उसके लिए आपको मेटा बिजनेस सुइट, वो जो वेबसाइट है या वो जो स्टूडियो है या फेसबुक ऐप्स है, वो दोनों से आपको अपलोड करना चाहिए। उसके लिए आप प्ले स्टोर में जाओ और मेटा बिजनेस सुइट जो ऐप्स है वहाँ से अपलोड कर सकते हो, या फेसबुक पेज जो फेसबुक मेटा बिजनेस सुइट, ये दोनों से अपलोड कर सकते हो, टाइटल भी लिख सकते हो। लेकिन कुछ कुछ पेज पर अपडेट नहीं आया है जो टाइटल लिखने का कोई जगह नहीं है, सिर्फ आप डिस्क्रिप्शन ले सकते हो। तो इसीलिए कह रहा हूँ आपको number one setting one is to one ratio में video upload करना है, और आपको दूसरा सेटिंग्स जो भी video upload करने जा रहे हो उसको आपको फेसबुक मेटा बिजनेस सुइट से ही अपलोड करना होगा, नहीं तो आपका फेसबुक video में प्रॉब्लम आ सकते हैं। जो भी video आप अपलोड करने जा रहे हो उसको तुरंत पब्लिश मत कर देना, उसके लिए एक दिन टाइम लेना ज़रूरी है। 24 घंटे पहले आपको video को रेडी करके फेसबुक पेज पर आपको अपलोड कर देना चाहिए। जो भी video आप अपलोड करोगे, जो भी video आपका अपलोड होगा नेक्स्ट डे जिसका शेड्यूल है स्केड्यूल करके आपको अपलोड कर देना चाहिए। फेसबुक क्रिएटर स्टूडियो या मेटा बिजनेस सुइट वेबसाइट हो या ऐप्स, हर जगह पर video upload करते वक्त तीन ऑप्शंस मिलेगा। एक है आपको पब्लिश, दूसरा ड्राफ्ट और तीसरा है स्केड्यूल। तो तीसरा ऑप्शन को आपको एक्टिव करना है। एक दिन पहले आपको video को एसईओ करके और अपलोड करके रख देना होगा और दूसरे दिन ऑटोमेटिकली अपलोड हो जाएगा। अगर उस video को आप youtube पर भी upload करना चाहते हो तो उसी को सेम टाइम पर दोनों जगह पर आपको स्केड्यूल यानी कि शेड्यूल कर देना होगा। तो ये थ्री सेटिंग्स बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आपको video को अच्छा लगा तो video को लाइक कीजिए और Movie Clips को कैसे एडिट करना है इसके बारे में मेरे चैनल पर video दिया हुआ है, सब देख लो और उसके बारे में डिटेल से जान लो। Movie Clips upload करने के साथ साथ अपना एक दूसरा पेज भी बना लो जहां पर आप खुद का video upload कर सकते हो, खुद का एक्सपेरिमेंट शेयर कर सकते हो, चाहे facebook हो या youtube हो। अपने क्रिएटिविटी को मत खो देना, क्योंकि अपना क्रिएटिविटी जिंदगी के साथ साथ देगा। Movie Clips तो अर्निंग करने के लिए कुछ दिन तक चलेगा, लेकिन अपना क्रिएटिविटी जिंदगी भर चल सकते हैं। अगर video को अच्छा लगा तो video को जरूर लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मिलते हैं अगले video में नया एक आइडिया के साथ। तब तक अपना ध्यान रखिए। Thank you so much.